बाबा साब अम्मेट करकी अगर भगवान बुद्ध और उनका धम्म अगरा पड़ेंगे तब उसमें कोलियों का और साक्यों का एक युद्ध की इस्तिति दिखाई जाती है मगर दोनों के पास ही सेना नहीं है वो जितने भी खेतिये लोग हैं खेतियों को बाद में छेतिये बोला जाता है क्योंगी खेतर और छेतर एकी बात है खित कोई बाद में छेतर क्योंगी छे पाली भासा में नहीं होता है इसलिए जितने भी खेतिये लोग थे वो सब को कमपसरी था कि अगर कोई आपात काला आता है तो वो सारे के सारे सैनिक में बदल जाएंगे और 21 साल या 20 साल से एक निश्चित उमर थी उसके बाद में हर ख आते थी तो वो सैनाय आपस में यानि वही लोग जो खेतिये लोग थे वही खेतिये लोग लड़ने के लिए जाते थे हाला कि ऐसी कोई बड़ी रड़ाईया होती नहीं थी कोई छोटी मड़ी क्योंकि यहां धन धानने खाना पीना बहुत बड़े था फिर भी वाद विव बाद होते रहते थे जैसे कॉली और साक्यों में जो रोहिंगी जिद्यवर्थी उसमें पानी के लिए बाद विबाद हुआ बाबा साब अंबेट करने समाजिक सुक्षा के लिए वोलिंटर्स बनाए उनका नाम समता सैनिक दिया समता सैनिक दल बनाया बाद में वो दल के बहुत सारे टुकड़े हो गए और उस दल की माने तक खतम हो गए ऐसे ही भारत के अंदर सामاجिक सुरक्षा के लिए सामاجिक लोगों ने बहुत सारी सैना हैं, ब्रिगेड, वलिंटर, पैंथर, टायगर, सैना, आर्मी, मिलिटरी, बहुत सारे नामों से ये सारी-सारी फोर्स होगे या वलिंटर फोर्स हैं, बहुजन वलिंटर फोर्स या समता वलिंटर फोर्स बहुत सारे नामों से जगे जगे कुछ काश्ट बेश्ट हैं और कुछ धरम पर आधारित हैं धमुपे आधारित हैं और कुछ सामाजिक रूप से हैं कुछ सामाजिक छेत्रों की हैं ये सबी लोगों ने जो ये सामाजिक वालिंटर्स बनाये हैं, ये स्रक्षा के लिए बनाये हुए हैं, मगर अपसोस इस बात का है कि जितने भी ये सेनाय, जितनी आर्मी, जितनी ये वालिंटर्स, फोर्स, या दल, या बल, या टाइगर, या पैंथर, या ब्रिगेड, या अर्मी या सकती दल या महा सकती दल जो भी ये बने हैं अगर आप धान से आंकलन करेंगे तो ये सारे के सारे ही भाषनवाज हैं लफ़ाज हैं इनका ना ही तो कोई सेंटरल आफिस है ना ही कोई इनका स्टेट का आफिस है ना ही ये एक साथ हैं सबसे बड़े अफसोस की बात है कि ये समाज के लिए काम करते हैं बावा साब की पटन पर काम करते हैं बावा साब को आडिल मानते हैं बावा साब ने काय संग्डित रहो और ये विखंडित हैं सारे सारे ये सब अपना अपना काम करते हैं किसी की ना ही तो कहीं कोई टेनिंग होती है यानि कि जैसे parade होगी, या वो ground में खटे होके rehearsal करेंगे, या वो कुछ अच्छा सीखेंगे, सारे के सारे जितने भी हैं, स्वेसंभूर leaders, वो सब नेतागरी करते हैं, सब राजनीती पे बोलते हैं, यानि राजनीती पे बोलते हैं, और नाम लेते हैं, वोलिंटर फोर्स का, समता सैनिक का, या सक्ती दल का, या पैंथर का, या टाइगर का, या आर्मी का, या सैना का, या ब्रिगेड का, या फोर्स का, नाम लेंगे दल बल का, और करेंगे सारी बात राजनीती की, तो उनमें defense करना बड़ा मुस्किल है कि एक नाम लेके नाम ले रहे हैं volunteer का, नाम ले रहे हैं social security का, सुरक्षा परिशत का, परिशत की सुरक्षा करेंगे, समाज की सुरक्षा करेंगे और काम कर रहे हैं राजनीती का सब का भाषन एक होता है, सब government के against में राजनीती करके बात करते हैं, तो उद्देश से उनका इस पष्ट समझ में नहीं आता आपने नाम को छोल लिया, बता को छोड़ दिया, कर को छोल रहे हैं, तो उद्देश से तो आपको कहीं मिलने वाला है नहीं लोग इस बात को समझ नहीं पाते, कि ये जो दल बना है, इसके उद्देश से क्या है, वो कभी अपने उद्देश से बताते भी नहीं हैं, in fact उनके पास में उद्देश से कोई लिखित कॉपी है भी नहीं, नहीNके कोई कोई Constitution है नहीं सम्भिधान है और कोई किसी के पास सम्भिधान है भी, तो वो सम्भिधान पर कायम भी नहीं है सबका पैटर्न लगवग एक्सा है समाज से कुछ पैसा लेना है कहीं कोई बर्दी बर्दी बनवा लेते हैं कहीं कुछ हैं मगर उनका कोई एनुवल या वीकली या डेली कोई टेनिक प्रोडाम नहीं है कभी नहीं बावा साथ के समय में जो सब्दा सेंग दल रहा था वो बड़ा सुसजित और बहुत अच्छा होता था उनके डंडे-बंडे उनकी पैट्रिस बहुत बड़े होती थी और वो राजनीती के पशड़े में नहीं पड़ते थे नहीं वो किसी उनका काम होता था समाज में अगर कोई दिक्कत आती है तो समाज को सुरक्षा की गारंटी देना अभी दिक्कत यह आ रही है कि समाज में सुरक्षा की गारंटी देने के नाम पे एक तो इन्होंने बहुत सारे दल बना ली है जिनको 14 अप्रेल 2020 तक हर अलत में एक होना है अगर वो एक नहीं होते हैं तो जैरज़ी बात है कि सबके अलग-अग उद्धिसे हैं और वो 10,000 साल तक भी अपने उद्धिसे में काम्याब नहीं हो सकते क्योंकि एक तो वो लिमिटीट काश्ट के लोग हैं और limited caste के लोग बड़ी force नहीं बन सकते, जब तक वो सब के सक समण समाज नहीं बनेंगे, जब तक वो power नहीं बन सकते, अगर ये सब अलग अलग ये दल बल जित्ते भी हैं, अगर वो एक नहीं आते हैं, तो वो समाज को मूर्ख बनाने का काम कर रहे हैं, किसी भी हालत में प्राप्त कर सकता है, बहुत ज़्यादा वो कहते हैं कि हम ज़्यादा बड़ा काम कर रहे हैं, हमारा काम ज़्यादा बड़ा है, उनका कितना ही बड़ा काम है, अगर कोई स्रूल कास्ट है, तो उसका 15% से ज़्यादा नहीं है, कोई अगर स्रूल ट्राइब है, तो उसका 7 सुक्षा हो सके. इसलिए आपको क्या करना है? आपको करना यह है ज़िसक्ति दल, और another dollar, specific- कोई शक्ति दल कोई सम्दा सेंग दल कोई भाचन दल कोई भाचन व्लिंटर अगर कोई आप से इस तरह का कहता है जिए सामाजी सुक्षा दूंगंग तो आप उनसे सब हो चुका है ये एक centralized system में काम कर रहे हैं तो फिर अपने आप ही लोगों की हिम्मत ही नहीं होगी कि वो आपके लोगों के साथ में कोई atrocities कर सकें कोई ऐसी काम कर सकें जिससे उत्पिर्ण हो या कोई मार पिटाई या कहीं कोई बलातकार या कहीं कोई अद्टियाचार होगा ही नहीं क्योंकि सब आप विखरे हुए हो सब अलग-लग हो एक जिकर आटर Tsch侍 होती है आप 5 लोग마 अलग-लग जाते हो तो सामने वाले को पता है कि आप विखरे हुए हो जब आस सामने वाले को ये पता है कि आप विखरे Hoaiser हो तो आप की सुनेगा वोल्टर फोर्स में भी आपको बावा साब से ये बात समझ में नहीं आई कि बावा साब का उद्देश से क्या था बावा साब ने संग्ठत होने के लिए क्यूं कहा आपको समझ में नहीं आता कि संग्ठन क्या होता है क्या नहीं होता है बराय महरवानी आप अपने इन सभी दल बल नेता सक्ती, टाइगर पैंथर को, वल्टर फोर्स को, जितने भी आपने जातिकत बनाई हुई हैं, जो समण समाज की हैं, उनको 14 अपैल 2020 तक बिना सर्थ के एक कीजिए, आप अमेट का भवन से उसकी गोशना कीजिए, मुंबई से कीजिए, दिली से कीजिए, पालिय यकीन नहीं रहेगा, विस्वास नहीं रहेगा, लोग आपको मदद नहीं करेंगे, आप नाम कुछ और लेते हैं, कर कुछ और रहे हैं, लोगों को सब सोंज में आता है, आप इसको ध्यान दीजिए, इससे पहले कि हमारा नुकसान और ज्यादा हो जाए, आप 14 अपैल 2020 त ज़ आपको में आता है, आपको में आता है, आपको में आता हैं, आपको में आता हैं, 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 आता हैं झाल झाल